आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे Wipro Stock के बारे में। इसके जो एडीआर हैं, हालांकि वो भी पॉजिटिव में रहा है, लेकिन 2000 के नोट को विड्रॉल किया गया और यूएस के अंदर से एक बड़ी खबर व्हाइट हाउस से ऐसा कहा गया कि 45% तक जो है मार्केट नीचे की तरफ क्रैश यानी डाउन ट्रेंड हो सकता है। ये अमेरिका से एक बड़ी खबर है और ऐसा अगर होता है तो IT बड़ा इम्पैक्ट होगा और यहाँ से विप्रो में भी एक बड़ी गिरावट दिखेगी। तो सभी पॉइंट्स और न्यूज़ को डिस्कस करें इससे पहले I hope कि आपने प्रीमियम टेलीग्राम ज्वाइन कर लिया है, जो कि बिल्कुल फ्री है, accuracy more than 95%। Description से अगर ओपन नहीं हो रहा तो मार्केट साइंटिस्ट प्रीमियम सर्च कर लेंगे। इसके साथ ही एक्टिव ट्रेडिंग कम्युनिटी और लर्निंग ग्रुप में जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन के लिंक से चाहे तो अकाउंट ओपन कर लेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर करें और बिल नोटिफिकेशन को बिल्कुल ऑन करना नहीं भूलेंगे। 385 का दिख रहा है, हमने क्या कहा 392 के ऊपर ही बायर एक्टिव होगा, तब तक के लिए कॉशन बरतेंगे। यहाँ देखेंगे तो कॉमनली बहुत न्यूज़ ट्रेंड हो रहा है, लेकिन एक बड़ी खबर ये देखेंगे सर्विस नाउ के साथ कोलेब्रेशन नेक्स्ट 5 ईयर के लिए किया गया है। और यहाँ देखेंगे ये फ्राइडे के आसपास का न्यूज़ है और यही एक बड़ी खबर रही है। इसके अलावा वॉल्यूम अभी भी देखेंगे तो एवरेज वॉल्यूम ही ट्रेंड हो रहा है। हालांकि टेक्निकली देखेंगे तो वीकली टाइम फ्रेम पे अंडर परफॉर्म है, जबकि मंथली इसने आउट परफॉर्म करा हुआ है। यहाँ अभी भी अगर वीकली टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो लोअर लो लोअर हाई का ट्रेंड दिख रहा है और एग्जैक्ट 392 के ऊपर ही ब्रेकआउट है। 392 को ब्रेकआउट करता है तो 420 और 440 प्लस तक के लेवल दिखेंगे। लेकिन कंजर्वेटिव ट्रेडर को मेरा मानना है कि 320 350 के बीच के लेवल का वेट करें। यहाँ भी निवेशक को एक इन्वेस्टमेंट मिल सकता है और अगर आपने अभी लॉन्ग कर रखा है तो 376 78 के एसएल को लेंगे, जहां आपका मैक्सिमम टारगेट जो है 460 500 प्लस के नेक्स्ट 3 टू 5 मंथ में होने चाहिए।